इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया। क्या होते हैं इलेक्ट्रोफाइल, चलिए समझते हैं। इलेक्ट्रोफाइल, इनके नाम को ही समझे हम। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रो से आए, फाइल यानी उनको लाइक करने वाले। तो ऐसे कारक जो इलेक्ट्रॉन को लाइक करते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोफाइल। ये इलेक्ट्रोफाइल जो होते हैं इनके खुद के ऊपर कौन सा आवेश होगा, धन आवेश होता है। और ये ऐसी जगह में आक्रमण करेंगे जहां पे क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन का घनत्व तो बहुत अधिक होना चाहिए। तो जब भी हम हेलो एरीन्स बनाएंगे हम बात करेंगे इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया की। इसमें देखिए, जब भी हम टॉलुइन की अभिक्रिया क्लोरीन या ब्रोमीन से कराते हैं तो हमें यहाँ ध्यान रखना है कि हम कोई भी, अ, लुईस एसिड कैटलिस्ट ले सकते हैं। आप ले सकते हो आयरन Fe या Fe C L three. और दूसरी जो कंडीशन हमें ध्यान रखनी है, यहाँ हमें अभिक्रिया अंधेरे में करानी है। कारण यही है कि जब भी हम, अ, हेलो एरीन्स की बात करते हैं, ये हैलोएल्केन के कंपेयर में उनसे तुलना जब करते हैं तो कम क्रियाशील होते हैं। कम क्रियाशील होने के कारण इनकी जो अभिक्रियाएं होती हैं वो ड्रास्टिक कंडीशंस में, विशिष्ट परिस्थितियों में होती हैं। तो हमें ध्यान रखना पड़ता है कि यहाँ पे ताप का, दूसरा ध्यान रखना पड़ेगा कि दाब कैसा है, और फिर कैटलिस्ट का भी ध्यान रखना होता है कि कुछ उत्प्रेरक की उपस्थिति में ही ये अभिक्रियाएं होंगी। तो यहाँ हम डार्क में अभिक्रिया कराएंगे सूर्य के प्रकाश की अनुपस्थिति में। तो इस प्रकार जब हम अभिक्रिया कराते हैं तो हमें ऑर्थो पैरा हेलो टॉलुइन का मिश्रण मिलता है। तो इस प्रकार हम क्या कर सकते हैं, हैलोएरिन्स बना सकते हैं। अब आपके मन में काफी सवाल आ रहे होंगे कि हमने यहाँ डार्क में ही क्यों अभिक्रिया कराई, यहाँ पे आयरन या आयरन क्लोराइड का क्या उपयोग है, जब हमें ऑर्थो या पैरा का मिश्रण मिल गया तो इन्हें हम अलग कैसे करेंगे। ये काफी सारे सवाल आपके मन में आ रहे होंगे और इन प्रश्नों के उत्तर के लिए चलिए देखते हैं हम इनका मैकेनिज्म क्या है कि इन इलेक्ट्रोफाइल से हम अभिक्रिया कैसे कराएंगे। चलिए, तो जब भी इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे उपयोग होगा तो उसके लिए भी परिस्थितियां चाहिए कि जब वो आक्रमण करे तो रिंग में भी इलेक्ट्रॉन का घनत्व अधिक होना चाहिए। तो ऐसी परिस्थिति कब बनती है, चलिए डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे ही इलेक्ट्रोफाइल आक्रमण करता है वहाँ जो बंध होते हैं रिंग के अंदर सिग्मा और पाई बंध उपस्थित हैं, अल्टरनेट सिंगल और डबल बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट है।
तो सबसे पहले क्या होगा कि आक्रमण करने पर वो जो पाई बंध है वो टूट जाता है। तो देखिए क्या होता है, जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो रिंग में डीलोकलाइज्ड होते रहते हैं, विस्थापित होते रहते हैं, वो एक ही जगह पे नहीं रहते। तो क्या इलेक्ट्रॉन घनत्व हर जगह एक जैसा होता है? तो नहीं, इलेक्ट्रॉन घनत्व ऑर्थो और पैरा की स्थिति में अधिक होता है। अब ऐसा क्यों होता है ये भी समझ लेते हैं। जहां बेंजीन रिंग में सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है, उसके बाद से ऑर्थो और पैरा स्थिति को जब हम देखते हैं तो यहाँ का जो द्विबंध है वो जल्दी टूट जाता है। जैसे ही द्विबंध टूटता है तो आसपास के जो कार्बन हैं इनमें एक के ऊपर धनावेश और एक के ऊपर ऋण आवेश आता है। यहाँ हम ध्यान देंगे कि सिर्फ ऑर्थो और पैरा कंडीशन में ऋण आवेश आता है, इसीलिए हमें ऑर्थो और पैरा का क्या मिल रहा था, इसका मिक्सचर मिल रहा था। तो ये बात क्लियर हो गई कि कैसे हम एक इलेक्ट्रोफाइल के लिए स्थान बनाएंगे कि वहाँ इलेक्ट्रॉन अधिक हो और इलेक्ट्रोफाइल हमारा क्या कर सके, अटैक कर सके। अब दूसरा क्वेश्चन ये था कि आयरन या आयरन क्लोराइड का यहाँ क्या यूज है, चलिए समझते हैं। देखिए होता क्या है कि यहाँ पे जो आयरन या आयरन क्लोराइड है ये एक लुईस अम्ल के समान काम करता है, यानी इसका काम जो है वो इलेक्ट्रोफाइल जो है हमारा, जो थोड़ा पुअर है, थोड़ा दुर्बल इलेक्ट्रोफाइल है, उसे प्रबल इलेक्ट्रोफाइल में ये बदलता है। कैसे, चलिए देखिए। क्लोरीन क्लोरीन के मध्य यहाँ देखिए एक सहसंयोजी बंध है, क्योंकि क्लोरीन दोनों एक जैसे परमाणु हैं, इनकी विद्युत ऋणात्मकता कैसी है, एक जैसी है। जैसे ही यहाँ पे Fe या FeCl3 रहता है तो ये बंध को क्या कर देगा, तोड़ देता है। अब यहाँ पे बंध एक जैसे नहीं टूटते, बंध जो है असमान रूप से टूटते हैं, जिससे हमें FeCl4- minus और Cl plus मिलता है। यही Cl plus हमारा क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। तो Fe का यहाँ पे क्या काम है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि Fe या FeCl3 जब हम लेते हैं, इनका काम है कि हमें ये क्लोरीन को तोड़कर, इनके अणुओं को तोड़कर इलेक्ट्रोफाइल बना के देता है। अब यहाँ पे देखिए एक प्रश्न का उत्तर हमें और मिल सकता है, वो यही कि हमने ये अभिक्रिया जो है डार्क में क्यों कराई।
होगा क्या, अगर हम ये अभिक्रिया सनलाइट में कराते हैं तो क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में जो बंध बना है, क्लोरीन और दूसरे क्लोरीन के मध्य क्या हुआ था, इलेक्ट्रॉनों के साझे से, ये बंध जो है बराबर भागों में टूट जाएगा, जिससे हमारे दोनों क्लोरीन के पास एक-एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहेंगे मुक्त मूलक। और हमें अभिक्रिया कराने के लिए क्या चाहिए था? इलेक्ट्रोफाइल। तो अगर आप ये अभिक्रिया सनलाइट में कराते हैं तो हमें मुक्त मूलक मिलेगा, जिससे हमें हेलो एरीन्स प्राप्त नहीं होंगे। हमारी इस अभिक्रिया के लिए क्या चाहिए था? इलेक्ट्रोफाइल, और वो कभी मिलेगा जब वहां पे हम डार्क रखते हैं। तो अंधेरे में अभिक्रिया कराने का ये मकसद था कि हमें इलेक्ट्रोफाइल मिल जाए। तो ये क्लियर हो गया कि इलेक्ट्रोफाइल हमें अंधेरे से ही मिलेगा। अब आक्रमण देखें ये कैसे करता है। तो बेंजीन रिंग में जैसे अभी बात हुई थी कि जहां इलेक्ट्रॉन घनत्व तो अधिक होगा हमारा इलेक्ट्रोफाइल वहीं आक्रमण करेगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर कौन सा आवेश है? धन आवेश है। ये इलेक्ट्रोफाइल जहां भी ऋण आवेश अधिक होगा वहां आसानी से आक्रमण करता है। तो जैसे ही ये स्थिति बनती है, कहाँ कहाँ बनेगी? तो ऑर्थो और पैरा कंडीशन में। क्यों बनती है? क्योंकि जहां मेथिल ग्रुप जुड़ा हुआ था, मेथिल ग्रुप से बाद के जो कार्बन है उसके आसपास के हमारे जो कार्बन है वहां का पाई बंध आसानी से टूटता है और एक कार्बन पे ऋण आवेश आया। जिस कार्बन पे, या तो वो ऑर्थो होगा या पैरा स्थिति में, जिस कार्बन पे ऋण आवेश आ रहा, आ रहा है, हमारा इलेक्ट्रोफाइल Cl plus जो है वहीं पे आकर क्या कर रहा है, आक्रमण कर देगा। तो चलिए देखें आक्रमण करते हुए। तो यहाँ देखिए ये बेंजीन रिंग है, इस बेंजीन रिंग में हमारा इलेक्ट्रोफाइल जब आक्रमण करता है तो जहाँ जिस कार्बन पे ऋण आवेश है वहां पे, अ, क्लोरीन आकर जुड़ जाता है और उसके बाद के कार्बन पर धन आवेश रहेगा। यहाँ देखिए जैसे ही क्लोरीन जुड़ता है, इस कार्बन की चार संयोजकता, एक हाइड्रोजन और इधर क्लोरीन और इधर दो कार्बन से क्या हो रही है, संतृप्त हो रही है। पर ये स्थिति क्या होती है, अस्थायी होती है। यौगिक ये चाहता है कि जल्दी से जल्दी स्थायी स्थिति आ जाए। इसके लिए क्या होगा, ये जो H है यहाँ से ये बाहर निकल जाता है। ये H, H plus के रूप में यहाँ से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। इस H plus का क्या होगा, ये H plus जो स्टार्टिंग में हमने देखा था FeCl minus है ना, उसके साथ अभिक्रिया करेगा। देखिए कैसे हमारा FeCl, अ, फोर माइनस जो है ये टूट जाता है FeCl3 और Cl minus में।
अब ये जो Cl minus है इस H plus के साथ अभिक्रिया करके बंध बना लेगा, क्योंकि एक के पास धन आवेश है और एक के पास ऋण आवेश, ये दोनों अभिक्रिया करके क्या बना लेंगे, बंध का निर्माण कर लेंगे, जिससे HCl बन जाएगा और हमें मिल जाएंगे ऑर्थो और पैरा हैलोटोलुइन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ रहा होगा वो ये कि इन्हें हम अलग कैसे करें। तो ऑर्थो और पैराटोलुइन को जब हम देखते हैं तो देखिए इनका फॉर्मूला सेम है, फर्क कहाँ पे आता है, इनकी पोजीशन पे। तो जहाँ पे एक में देखिए ऑर्थो पोजीशन पे क्लोरीन आकर जुड़ा है तो दूसरे में पैरा पोजीशन पे क्लोरीन आकर जुड़ता है। तो इनके बाकी गुण तो सेम है, डिफरेंस कहाँ है, इनमें अंतर कहाँ है, तो इनके मेल्टिंग पॉइंट में अंतर है। और उसी को आधार लेकर हम इन्हें क्या कर सकते हैं, इनके मिश्रण से ऑर्थो को अलग और पैरा को अलग प्राप्त कर सकते हैं। तो हमने क्लियर कर लिया कि इस अभिक्रिया में डार्क रिएक्शन की क्या जरूरत थी, हमारा लुईस एसिड Fe या FeCl3 का क्या काम था, ऑर्थो और पैरा को हमने कैसे अलग किया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमने शुरू में बात तो क्लोरीन और ब्रोमीन की ही की थी, अगर आयोडीन ले लें तो क्या होगा। चलो देखते हैं। जब हम ये अभिक्रिया आयोडीन के साथ कराते हैं तो जो हमारा HI मिलता है, HI क्या करता है, ये उत्क्रमणीय अभिक्रिया करने लगता है, जिससे जो हमारे पास हेलो एरीन्स बने हैं ये वापस क्या होते हैं, एरीन्स में बदलने लग जाते हैं, परिवर्तित होने लगते हैं। हमें क्या करना होगा, अगर हम HI बनने से रोक दें तो ये जो अभिक्रिया है जो दोनों दिशा में हो रही है, उत्क्रमणीय है, ये रुक जाएगी, ये केवल एक ही दिशा में होने लगेगी। इसके लिए क्या करें, कोई ऐसा पदार्थ डालें जो HI को साथ ही साथ वहां से क्या करते जाए, हटाते जाए। HI हटता जाएगा तो हमारी अभिक्रिया जो है केवल अग्र दिशा में होती जाएगी। इसके लिए हम क्या करेंगे, आ, कुछ प्रबल ऑक्सीकारक का यूज करते हैं। तो ये प्रबल ऑक्सीकारक क्या-क्या हो सकते हैं, हम ले सकते हैं नाइट्रिक एसिड HNO3। तो जब हम ये अभिक्रिया नाइट्रिक एसिड के प्रेजेंट में कराते हैं तो ये क्या करता है, इसके रिडक्शन को करने ही नहीं देता, जिससे हमें एरीन्स हैलाइड मिलते हैं। चलिए देखते हैं अभिक्रिया किस प्रकार होती है। जब हम ये अभिक्रिया आयोडीन के साथ कराते हैं तो हम क्या लेते हैं, नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड यहाँ पे प्रबल क्या करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है, जिससे ये HI जो कि रिडक्शन करता है उसके काम को रोक देता है। तो जिससे हमें आसानी से क्या मिलेंगे, एराइल हैलाइड मिलते हैं।
तो जब हम आयोडीन ले रहे हैं तो हमने नाइट्रिक एसिड ले लिया, और अगर हम फ्लोरीन लें तो क्या होगा? देखिए फ्लोरीन के केस में क्या होता है, फ्लोरीन जब अभिक्रिया करता है तो वहाँ पे अभिक्रिया इतनी ड्रास्टिक हो जाती है, इतनी अधिक वहाँ ऊर्जा उत्पन्न होती है जिसे हम हैंडल नहीं कर सकते, तो ये विस्फोटक स्थिति आ जाती है। तो इस कारण से हम फ्लोरीन का यहाँ पे उपयोग नहीं करते। चलिए अब बात करते हैं दूसरी विधि, जिसमें हम डाई एजोनियम सॉल्ट से हम क्या करेंगे, हेलो एरीन्स बनाते हैं। तो चलिए देखें कि ये डाई एजोनियम सॉल्ट होते क्या हैं। इन्हें हम सामान्यतः आर एन टू एक्स से डिनोट करते हैं, जहां आर जो है हमारा एल्किल ग्रुप होता है और एक्स क्या होते हैं, हैलाइड होते हैं। ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन हो सकते हैं। तो इन्हें हम क्या करेंगे, उपयोग करेंगे, ये हमारे माध्यमिक यौगिक होंगे और इन्हीं से हम आगे बनाएंगे हेलो एरीन्स। तो कैसे बनते हैं चलो देखें। हम ये अभिक्रिया दो स्टेप में कराएंगे। इसे डिटेल समझने के लिए स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ते हैं। पहले स्टेप में हम क्या करेंगे कि डाइएजोनियम हैलाइड कैसे बनते हैं ये जानते हैं। दूसरे स्टेप में हम देखेंगे कि डाइएजोनियम हैलाइड से हेलो एरीन्स हम कैसे बनाएंगे। तो चलिए यहाँ देखिए, अगर आपके बेंजीन रिंग में NH2 group जुड़ा हुआ होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, प्राथमिक एमीन। ये जो प्राथमिक एमीन है इनकी अभिक्रिया हम दो सौ तिहत्तर से 278 केल्विन के बीच में NaNO2 और HX से जब कराते हैं तो हमें मिलते हैं डाइएजोनियम सॉल्ट। और अब इन डाइएजोनियम सॉल्ट से ही हम क्या करेंगे, हेलो एरीन्स बनाते हैं। तो आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि किस प्रकार हमने डाइएजोनियम सॉल्ट बनाया है। तो ये सब समझने के लिए हमें क्या देखना होगा, रिएक्शन का मैकेनिज्म। चलो बात करते हैं रिएक्शन के मैकेनिज्म की। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले हमने लिया था NaNO2 और यहाँ पे HX। इनका क्या काम है पहले ये समझते हैं। यहाँ जो हमने NaNO2 दिया था इससे हमें क्या मिलता है, इससे हमें मिलेगा NO2। और वहीं हम अगर बात करते हैं HX की, तो HX में देखिए कि हाइड्रोजन जो होता है और हैलोजन, इन दोनों के बीच में सहसंयोजी बंध बनता है। इस बंध में एक इंपॉर्टेंट चीज जो ध्यान देनी वो ये है कि हैलोजन्स जो हैं इनकी विद्युत ऋणात्मकता अधिक होती है। विद्युत ऋणात्मकता अधिक होने के कारण हैलोजन्स क्या करते हैं, साझे के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर थोड़ा सा खींच लेते हैं।
जिससे हैलोजन के ऊपर हल्का सा ऋण आवेश है और हाइड्रोजन के ऊपर धन आवेश है, कुछ इस प्रकार। हमारे हाइड्रोजन के ऊपर धन आवेश और हैलोजन के ऊपर क्या है, ऋण आवेश है। वही हम बात करें NO2 की, तो NO2 में भी देखिए ऑक्सीजन के ऊपर कौन सा आवेश आ रहा है, ऋण आवेश। इस ऑक्सीजन से ये HX का हाइड्रोजन जो है आकर्षित हो जाएगा कुछ इस प्रकार, ये विपरीत आवेश के कारण, तो इनके मध्य क्या बन जाएगा, एक बंध बन जाता है। तो देखिए कुछ इस प्रकार बंध बनेगा, जिससे नाइट्रोजन से जुड़े हुए ऑक्सीजन के पास अब क्या आ गया है, हाइड्रोजन आ गया है। वहीं इस हाइड्रोजन के पास अब H plus जो है आकर आक्रमण करता है, तो हमें मिल जाता है N, इससे जुड़े हुए ऑक्सीजन के पास हाइड्रोजन और एक और हाइड्रोजन आकर जुड़ता है, जिससे यहाँ पे क्या बन जा रहा है, देखिए हाइड्रोनियम आयन बन जा रहा है। अब ये पूरा ग्रुप जो है काफी क्या हो गया है, भारी हो गया है। भारी होने के कारण ये जो H2O है, हाइड्रोनियम आयन H2O के फॉर्म में यहाँ से क्या हो जाएगा, इस प्रकार निकल जाता है। H2O के निकलने के बाद देखिए हमारे पास क्या बचता है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, जिसमें नाइट्रोजन के ऊपर एक धनावेश है और नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, एक द्विबंध पाया जा रहा है। तो यहाँ देखिए हमारा पहला स्टेप जो है वो कंप्लीट होता है। यहाँ हमने देखा कि NaNO2 का और HX का क्या काम है। चलिए, हमने स्टार्टिंग में क्या लिया था, एमीन, बेंजीन रिंग, और इसमें क्या जुड़ा हुआ है, NH2। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, जो बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ हमारा NH2 group है, वहाँ के नाइट्रोजन पे, नाइट्रोजन के पास क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसे हम कहते हैं एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म। इस एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म के कारण इसके ऊपर थोड़ा सा घनत्व क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनों का अधिक हो जाता है। वहीं हम बात करें NO की, जो अभी-अभी क्रिया के दौरान निकला है, इस नाइट्रोजन के ऊपर कौन सा आवेश है, धन आवेश है। तो अब देखिए यहाँ नाइट्रोजन जो कि बेंजीन से जुड़ा हुआ है, इसके पास है एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म, और हमारे NO के नाइट्रोजन के पास कौन सा आवेश है, धन आवेश। क्या होगा, ये आपस में क्या करेंगे, ये पॉसिबिलिटी है कि ये बॉन्ड बना लेंगे। तो कुछ इस प्रकार इनमें बॉन्ड बनेगा। तो हमारा NH2 का नाइट्रोजन और NO के नाइट्रोजन के मध्य क्या बन गया है, एक बॉन्ड बन जाता है। इस समय देखिए बेंजीन रिंग में हमारे पास NH2 भी है और NO भी आ गया है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे बॉन्ड बन जाता है।
अब देखिए जैसे यहाँ बॉन्ड बनता है तो इसके तुरंत बाद यहाँ पे NH2 के हाइड्रोजन और NO के ऑक्सीजन से यहाँ पे जल का निर्माण होता है और जल का अणु ये बाहर निकल जाता है, जिससे हमारे पास बेंजीन रिंग में सिर्फ N2 बचता है। अब इस N2 के ऊपर फिर से आक्रमण होगा हैलाइड का। ये हैलाइड कहाँ से आ रहे हैं? तो हमने स्टार्टिंग में जो लिया था HX, HX का जो हाइड्रोजन था वो तो अभिक्रिया कर गया, बचा क्या था वहां पे? हैलाइड्स। ठीक, तो ये जो हैलाइड्स हैं ये आकर अभी आक्रमण करेंगे। तो ये जब बेंजीन रिंग के नाइट्रोजन के पास जाते हैं तो ये बन जाता है डाइएजोनियम सॉल्ट। तो अब ये बिल्कुल क्लियर हो गया कि किस प्रकार हमने प्राथमिक एमीन से डाइएजोनियम सॉल्ट बनाया है। तो यहाँ हमारा एक स्टेप कंप्लीट हुआ कि डाइएजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है। अब हम क्या करेंगे, दूसरे स्टेप की ओर चलते हैं। दूसरे स्टेप में हम जैसे जाते हैं तो हमने ये जो अभी बनाया था diazonium salt, freshly prepared diazonium salt, इसी का यूज करते हैं। तो चलिए देखिए दूसरे स्टेप में क्या होगा। जो फ्रेशली प्रिपेयर्ड डाइएजोनियम सॉल्ट है इसकी अभिक्रिया हम क्यूप्रस क्लोराइड या क्यूप्रस ब्रोमाइड से कराएंगे, Cu2X2। जब इनसे हम अभिक्रिया कराते हैं तो अभिक्रिया के दौरान देखिए यहाँ पे क्या बनता है, हमारे हैलो एरिन्स और नाइट्रोजन बाहर निकलते हैं। अब आपने फिर सोचा होगा कि यहाँ पे बार-बार हम क्या ले रहे हैं, क्लोराइड और ब्रोमाइड की बात कर रहे हैं, हमने आयोडाइड नहीं लिया। क्या यही अभिक्रिया का यूज करके हम आयोडाइड से भी बना सकते हैं हैलोएरिन्स? चलिए, जब हम आ, इस अभिक्रिया को सूर्य के प्रकाश में या फिर आ, किसी भी उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में या उच्च ताप पर कराते हैं तब क्या होता है देखते हैं। इसमें क्या होगा, जब हम टॉलुइन पे क्लोरीन की अभिक्रिया करवा रहे हैं तब क्या होता है, जब सूर्य का प्रकाश नहीं है, कोई भी उत्प्रेरक नहीं है, तो यहाँ पे ये जो हमारा क्लोरीन है टॉलुइन के CH3 के हाइड्रोजन को हटाते जाएगा। तो पहले एक हाइड्रोजन को हटाएगा, हमारे पास बेंजीन रिंग के साथ देखिए CH2Cl बनता है जो कि होगा बेंजिल क्लोराइड। इसके बाद ये अभिक्रिया आगे बढ़ते जाएगी जब तक उस CH3 के पास हाइड्रोजन है। आगे अभिक्रिया होगी। अब देखिए कि ये और हाइड्रोजन को रिप्लेस करता है और बनाता है बेंजल क्लोराइड। इसी प्रकार अभिक्रिया आगे बढ़ते जाएगी और ये बना देगा बेंजो क्लोराइड।
ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जैसे हमने अभी बात की थी कि सूर्य के प्रकाश में अभिक्रिया कैसी होती है, मुक्त मूलक के द्वारा होती है। तो इस कारण से हम जो उत्पाद चाह रहे हैं हैलो एरीन्स, वो हमें नहीं प्राप्त हो पाते। तो हम इन अभिक्रियाओं को क्या करते हैं, एक विशेष परिस्थितियों में करवाते हैं। जब हम डाइएजोनियम सॉल्ट से हैलोएरीन्स बनाते हैं तो यहाँ हमें ध्यान देना है कि हम कौन से उत्प्रेरक उपयोग कर रहे हैं। यदि हम यहाँ पे क्यूप्रस क्लोराइड यूज करते हैं तब इसे हम कह देते हैं सैंडमेयर अभिक्रिया। यह अभिक्रिया कहलाएगी आपकी सैंडमेयर अभिक्रिया। वहीं यदि आप केवल कॉपर की उपस्थिति में अभिक्रिया कराते हैं तो इसे कहते हैं गाटरमैन अभिक्रिया। यही यदि ये अभिक्रियाएं हम के द्वारा फ्लोरोबेंजीन बनाना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा, तो चलिए देखें। फ्लोरोबेंजीन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हाइड्रोफ्लोरोबोरिक अम्ल एच बी एफ फोर के साथ जब अभिक्रिया कराते हैं तो बेंजीन डाइएजोनियम फ्लोरोबोरेट मिलता है। इस अभिकर्मक को हमें और क्या करना होगा, अभी गर्म करते हैं तो काफ़ी देर गर्म करने के बाद हमें मिलेगा फ्लोरोबेंजीन, नाइट्रोजन एन टू और बी एफ थ्री। तो इस प्रकार हम फ्लोरोबेंजीन भी इस विधि द्वारा क्या कर सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं। चलिए कुछ ऐसी अभिक्रियाएं जो एग्जाम पर्पस से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इनमें से एक है हमारी गटरमैन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया की खासियत यह है कि ये स्पेशली क्लोरो और ब्रोमो हैलोएरिन्स बनाने के ही काम आती है। इस अभिक्रिया में हम क्या करेंगे, हम आ, या तो एच सी एल या एच बी आर लेंगे, इनकी उपस्थिति में कॉपर उत्प्रेरक की उपस्थिति में जब हम ये अभिक्रिया कराते जाते हैं तो हमें उत्पाद के रूप में या तो क्लोरोबेंजीन या ब्रोमोबेंजीन मिलते हैं। चलिए देखें, आ, हमने लिया है डाइएजोनियम क्लोराइड, इसकी अभिक्रिया एच बी आर से अगर हम कॉपर की उपस्थिति में कराते हैं तो हमें मिल रहा है क्लोरोब्रोमीन और नाइट्रोजन।